तो भाई muzan तो मर चुका है, लेकिन एक और डीमन किंग का जन्म हो चुका है और वो है तानजीरो, जहां पर सारे डीमन स्लेयर्स की हालत बहुत ज्यादा बुरी हो चुकी है। और फिर ग्यू ढूंढता है कि तानजीरो कहाँ है, लेकिन तानजीरो उसके सामने ही बैठा होता, लेकिन ग्यू को ऐसा लग रहा था कि तानजीरो मर चुका है because Tanjiro कोई भी मूवमेंट नहीं कर रहा था। और डीमन हंटर्स उसकी नर्व्स को, पल्स को और हार्ट को चेक करते हैं, लेकिन वो बंद हो चुकी थी। और ग्यू रोने लगता है और फिर अपने आप को ब्लेम करने लगता है कि मैं फिर किसी को नहीं बचा पाया। ग्यू कहता है तानजीरो मुझे माफ कर दो। और भाई नजुको भी वहां आ जाती है और वो तानजीरो को देखकर रोने लगती है। और फिर हमें muzan का पास्ट दिखाया जाता है जहां पर muzan पैदा हुआ था। वो इतना ज्यादा कमजोर था कि वो सांस भी किस्तों पर ले रहा था, लेकिन उसने हार नहीं मानी और इसीलिए वो हमेशा जिंदा रहना चाहता था। और उसने मरने से पहले तानजीरो को निगल लिया था और अपनी सारी पावर्स तानजीरो को दे दी थी, इसीलिए तानजीरो का हार्ट स्टॉप हो गया था। और उसने अपने ब्लड और पावर्स को तानजीरो के अंदर ट्रांसफर कर दिया था, जिससे वो अगला डीमन किंग बन जाए। और तो और तानजीरो सन को भी कॉन्करर कर देगा, इसीलिए muzan ने तानजीरो को एब्जॉर्ब किया था। और फिर स्टोरी आती है प्रेजेंट में। तानजीरो अपनी आंखें खोलता है और उसकी आंखें बिल्कुल एक डीमन की तरह हो जाती हैं और उसका सडनली हाथ भी रीजनरेट हो जाता है, जिसे देखकर ग्यू बहुत ज्यादा चौंक जाता है। और तानजीरो अपने पास खड़े डीमन हंटर्स को मारने की कोशिश करता है, लेकिन ग्यू उनको बचा लेता है। और यहाँ पर तानजीरो पूरी तरह एक डीमन बन चुका था और वो एक बहुत ज्यादा क्रीपी स्माइल भी करता है। धूप से तानजीरो जलने लगता है। ग्यू सबसे कहता है तानजीरो से दूर हट जाओ और सबको अपने वेपन्स उठाकर तानजीरो से लड़ने के लिए कहता है। और फिर ग्यू बताता है सबको कि तानजीरो एक डीमन में कन्वर्ट हो चुका है और अब हमें तानजीरो का मार नहीं होगा। और तभी तानजीरो धूप से बचने के लिए छांव में भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उसके पेट में ग्यू अपनी तलवार को घुसा देता है और अचानक से तानजीरो की बॉडी धूप से जलना बंद हो जाती है और इसे देखकर ग्यू चौंक जाता है। और तानजीरो ग्यू पर अटैक करता है, जिससे ग्यू का मुंह कट जाता है और उसके मुंह से खून निकलने लगता है और वो ग्यू को दूसरी बार मारने वाला होता है, लेकिन इनोसुके वहां आकर उसे रोक देता है। और तानजीरो का चेहरा बिल्कुल एक डीमन की तरह हो चुका था और उसके नाखून भी बहुत ज्यादा बड़े हो गए थे। तानजीरो इनोसुके पर हमला करने के लिए आता है और इनोसुके भी तानजीरो पर अपनी तलवार से अटैक करता है, लेकिन तभी इनोसुके को एक फ्लैशबैक आता है जिसमें वो तानजीरो के साथ बिताए हुए अपने सारे पल याद करता है और इसी वजह से इनोसुके तानजीरो को नहीं मारता। लेकिन तभी नजुको बीच में आकर तानजीरो को बहुत जोर से पकड़ लेती है और तानजीरो से कहती है कि आखिर तुमको ही क्यों हर बार सफर करने पड़ता है इन सब चीजों से, चलो घर चलते हैं। लेकिन फिर भी तानजीरो नहीं रुकता और नजुको के पीठ पर स्टेप करते हुए आगे बढ़ता जाता है और जेनित्सु भी पीछे से आकर तानजीरो को पकड़ लेता है और उसे रुकने के लिए कहता है, नहीं तो नजुको मर जाएगी। इनोसुके तानजीरो के सिर पर फनी वे में मारता है। वो कहता है तुम ये क्या कर रहे हो, तुम एक अच्छे इंसान हो, रुक जाओ। और फिर तानजीरो बिल्कुल muzan की तरह एक शॉक वेव जनरेट करता है जिससे सब दूर जाकर गिरते हैं, लेकिन नजुको ने उसको अभी भी बहुत जोर से पकड़ रखा था। और तानजीरो के पीठ से भी बिल्कुल muzan की तरह टेंटिकल निकलने लगे थे और वो अपने टेंटिकल से जेनित्सु को मारने की कोशिश करता है, लेकिन ग्यू अपने वाटर ब्रीथिंग से उसको ब्लॉक कर देता है। जेनित्सु अपने मुंह से एक अटैक करने वाला होता है, लेकिन नेजुको उसके मुंह पर हाथ मारकर उसको दूसरी डायरेक्शन में भेज देती है और इस वजह से नजुको का हाथ बहुत ज्यादा इंजर्ड हो गया था और उसके हाथ से बहुत ज्यादा ब्लड भी निकल रहा था। लेकिन लेकिन तानजीरो फिर भी नजुको को नहीं खाता। इसका मतलब तानजीरो के अंदर अभी भी कहीं इंसानियत है। और फिर हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि कनाओ अभी भी जिंदा है और उसके पास सीरम का एक इंजेक्शन बाकी है जो डीमंस को ह्यूमन में कन्वर्ट कर देता है। और कनाओ की एक आंख बिल्कुल खराब हो चुकी है लेकिन दूसरी ठीक है। और कनाओ अपनी इंसेक्ट ब्रीथिंग का फाइनल फॉर्म यूज करती है जिससे उसकी स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और वो तांजीरो के पास पहुंच जाती है, लेकिन तांजीरो उसको मारने की कोशिश करता है पर कनाओ उससे बचकर उसको सिरिंज इंजेक्ट कर देती है और तांजीरो एकदम ब्लॉक सा हो जाता है। लेकिन उसकी फाइट तो उसके अंदर चल रही थी मुजान के सेल्स से, जहां पर मुजान के सेल्स उसे जाने नहीं दे रहे थे और सीरम की मदद से तांजीरो की बॉडी हील हो रही थी। और भाई मुजान के सेल्स उसको रोक लेते हैं और कहते हैं तुम जितना जीना चाहो उतना जी सकते हो और तुमने सन को भी कॉन्करर कर दिया है। और मुजान उससे ये तक कह देता है कि तुम अपने आप में एक सुप्रीम बीइंग बन चुके हो, लेकिन तांजीरो उसकी एक नहीं सुनता और सभी लोग उसको हाथ पकड़कर उसको बाहर निकाल लेते हैं और मुजान के सारे डीमन सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। और तांजीरो अपनी आंखें खोलता है और नजुको को देखकर रोने लगता है बहुत जोर जोर से और सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं कि तांजीरो बिल्कुल ठीक हो गया है और उसकी सारी इंजरीज भी हील हो गई हैं। और वो कनाओ को देखकर कहता है thank goodness तुम ठीक हो। और सारे लोग खुश हो जाते हैं कि फाइनली हजार सालों बाद वो लोग जीत गए। और फिर स्टोरी फास्ट फॉरवर्ड हो जाती है जहां पर हम लोग देखते हैं तांजीरो, इनोसुके और जेनित्सु को हॉस्पिटल के बेड पर। नजुको उन तीनों से मिलने आती है और तांजीरो का कटा हुआ हाथ भी रीजनरेट हो गया था, लेकिन वो उस हाथ से कोई भी चीज पकड़ नहीं सकता और साथ ही साथ उसकी राइट I भी ठीक हो गई थी, लेकिन उससे कुछ ठीक दिखाई नहीं देता उसे। यार अब इसके बाद एक ही चैप्टर बच रहा है, मुझे कमेंट करके बता दो तुम्हें कब चाहिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब तो जरूर करना। मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।